Doctor Gulab Chand Meena, associate professor, political science, government PG college Bandikui. हम आज बात करेंगे दबाव समूह द्वारा अपनाए गए क्या तरीके हो सकते हैं, क्या कार्य प्रणाली हो सकते हैं, दबाव समूह का रोल ऑफ फंक्शन क्या है, इनकी चर्चा करेंगे। थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे उनके दबाव समूह का जो वर्गीकरण हमने क्लासिफिकेशन किया था, राजनीतिक दल दबाव समूह में अंतर भी हमने देखे थे। उसके बाद में जो ब्लॉन्डेल और आमंड का जो महत्वपूर्ण जो वर्गीकरण था, चार भागों में डिवाइड किया, उसके बाद में हम चर्चा करेंगे दबाव समूह द्वारा क्या क्या तरीके अपनाए जाते हैं या क्या उनकी कार्य प्रणाली क्या होती है। तो निसंदेह रूप से उद्देश्य की पूर्ति के लिए दबाव समूह द्वारा विभिन्न जो प्रकार हैं, युक्तियाँ हैं, तरीके हैं अपनाए जाते हैं, जिनमें कुछ निम्न हैं। पहला है लॉबिंग। लॉबिंग का सामान्य अर्थ है विधानमंडल के सदस्यों को प्रभावित कर अपने हितों में कानून का निर्माण करना। लॉबिंग में व्यवस्था पिका के अधिवेशन के समय किसी विशेष विधेयक को विधि में परिणत करवाने या न करवाने में रुचि ली जाती है। इस उद्देश्य से विधायकों में व्यक्तिगत संपर्क स्थापित किया जाता है और इसके अतिरिक्त प्रतिनिधित्व मंडल, शिष्टमंडल, पत्रतार, टेलीफोन और प्रदर्शन आदि साधनों को अपनाया जाता है। दबाव समूह विशेष रूप से पश्चिमी देशों में साधन का उपयोग करते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका महत्व इतना बढ़ गया कि लॉबी गोष्ठी कक्ष को कभी-कभी विधानमंडल का तीसरा सदन कहते हैं। इस कार्य तो अनेक समूह के बड़े कार्यालय होते हैं और उनमें हजारों अधिकारी कर्मचारी लगे रहते हैं। ये लॉबिस्ट तीन प्रकार कार्य करते हैं। सूचनाएं प्रसारित करते हैं, नियोजनकर्ता के हितों की रक्षा करते हैं, विधियों के राजनीतिक प्रभावों को स्पष्ट करते हैं। दूसरी जो बात है वो है प्रचार व प्रसार के साधन। दबाव समूह द्वारा जो तरीके, जो कार्य प्रणाली अपनाई जाती है वो है प्रचार प्रसार के साधन। अपने उद्देश्य की प्राप्ति, यानी कि दबाव समूह का अपना जो उद्देश्य होता है, जनता में अपने पक्ष में सद्भावना का निर्माण करना, उद्देश्य प्राप्ति में सहायक सिद्ध होने वाले लोगों के दृष्टिकोण को अपने पक्ष में करने के लिए विभिन्न दबाव समूह ये वर्गीय आर्थिक हितों का प्रभावशाली संगठन, प्रेस, रेडियो, टेलीविजन, सार्वजनिक संबंधों की विशेषज्ञताओं की सेवाओं का उपयोग करते हैं। तीसरी जो बात है, आंकड़े प्रकाशित करना। नीति निर्माताओं के समक्ष अपने पक्ष को प्रभावशाली ढंग से प्रस्तुत करने के लिए दबाव समूह आंकड़े प्रकाशित करते हैं ताकि अपनी बात को पूरा करवा सकें। गोष्ठियाँ आयोजित करना। आजकल दबाव समूह विचार विमर्श और वाद विवाद के लिए गोष्ठियाँ, सेमिनार, भाषणमालाएँ, वार्ताएँ आयोजित करते हैं। गोष्ठियों में विधायिका, प्रशासिका के प्रमुख अधिकारियों को आमंत्रित करते हैं, उन्हें अपने मत से प्रभावित करने का प्रयास करते हैं। पांचवी जो बात है, रिश्वत, बेईमानी, अन्य उपाय। अपने ध्येयों की रक्षा के लिए दबाव समूह रिश्वत या घूस देने से भी नहीं कतराते, बेईमानी के तरीकों का भी यथासंभव प्रयोग करते हैं। उनके विरुद्ध हितों की अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए बदनाम भी करवा देते हैं। कभी-कभी तो आवश्यकता अनुसार सुरा और सुंदरी का भी प्रयोग करते हैं। प्रत्येक देश की राजधानी में दबाव समूह के प्रतिनिधि सक्रिय रूप से क्रियाशील रहते हैं और इन उपायों के प्रयोग में व्यावसायिक दबाव समूह अपने दबाव समूह में हैं। न्यायालय की शरण। जब दबाव समूह के समस्त प्रयत्नों के बावजूद उनके हितों को आघात पहुँचाने वाला कानून पारित हो जाता है, तब दबाव समूह न्यायालय में याचिका प्रस्तुत कर अपने पक्ष में निर्णय करने वाले का प्रयास करता है। उदाहरण के लिए भारत में जब उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह प्रमुख बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, तब बैंकों के संचालन अपने हितों की रक्षा हेतु मौलिक अधिकारों, फंडामेंटल राइट्स का आश्रय लेकर न्यायालय में अपने पक्ष में निर्णय ले लिया। नेक्स्ट जो सात बात है, संसद सदस्यों के मनोनयन में रुचि। दबाव समूह ऐसे व्यक्तियों को चुनाव में दलीय प्रत्याशी मनोनीत करवाने में मदद करते हैं जो आगे चल कर के संसद में उनके हितों की रक्षा कर सके, अभिवृद्धि में सहायक हो सके। ऐसा कहा जाता है कि लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था में संसद सदस्य दबाव समूह की जेब में होते हैं और चुनाव में संसद सदस्यों को पैसा देना चाहिए, पैसा चाहिए, अनेक बार ये पैसा दबाव समूह उपलब्ध कराता है। अब देखेंगे दबाव समूह की भूमिका के निर्धारित तत्व क्या है। यदि भी दबाव समूह सर्वव्यापक है, लेकिन विभिन्न राज्य व्यवस्था में उनकी प्रभावशीलता और भूमिका में अंतर होता है। दबाव समूह की भूमिका प्रमुखतः निम्न चार तत्वों पर निर्भर करती है। पहला है शासन व्यवस्था का स्वरूप। लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था में जहाँ व्यक्तियों को नागरिक स्वतंत्रता प्राप्त होती है, यह ये कहे दबाव समूह खुले रूप से अधिक सक्रियता के साथ कार्य करते हैं, तो इस प्रकार की शासन व्यवस्था में न केवल दबाव समूह के अस्तित्व को मान्यता प्रदान की जाती है, वरन कार्य करने के लिए अधिकाधिक स्वतंत्रता और सुविधा प्रदान की जाती है। शासन और दबाव समूह के बीच निरंतर जो संपर्क की स्थिति होती है, उसके विपरीत सर्वसत्तावादी और सर्वाधिकारवादी व्यवस्था में दबाव समूह गुप्त रूप से कार्य करता है और उनकी भूमिका अत्यंत सीमित होती है, सामान्यतः शासन द्वारा निर्धारित उद्देश्यों तक। दबाव समूह की भूमिका इस बात पर निर्भर करती है कि शासन का स्वरूप अध्यक्षात्मक है अथवा संसदात्मक। अध्यक्षात्मक व्यवस्था में व्यवस्थापिका के सदस्यों पर कठोर दलीय अनुशासन नहीं होता और कानून निर्माण के क्षेत्र में कार्यपालिका व्यवस्थापिका का नेतृत्व नहीं करती। अतः कानून निर्माण में विशेष हितों और दबाव समूह का बहुत अधिक प्रभाव देखा जाता है। लेकिन संसदात्मक व्यवस्था में व्यवस्थापिका के सदस्यों पर कठोर दलीय अनुशासन और कानून निर्माण कार्य में कार्यपालिका के नेतृत्व के कारण व्यवस्थापिका के स्तर पर दबाव समूह की सक्रियता कम हो जाती है। संसदात्मक व्यवस्था में दबाव समूह कार्यपालिका दलीय स्तर पर अपेक्षाकृत अधिक, व्यवस्थापिका के स्तर पर अपेक्षाकृत कम सक्रिय रहते हैं। दूसरी जो बात है, राज्य संस्कृति सामाजिक स्थिति। राज्य संस्कृति और सामाजिक स्थिति दबाव समूह को क्रियाशील क्रियाकल्प के महत्वपूर्ण निर्धारित तत्व हैं। यदि कोई समाज राज्य संस्कृति की दृष्टि से विकसित, आधुनिकीकृत और खुला सभ्य और औद्योगिक समाज है, तो वह दबाव समूह की विशेषता सक्रियता और राज्य व्यवस्था दबाव समूह में निरंतर संपर्क की स्थिति नितांत स्वाभाविक है। लेकिन बंद आधुनिकीकरण से दूर अर्ध सभ्य और कृषक समाज में दबाव समूह अपेक्षाकृत कम सक्रिय रहते हैं। तीसरी जो बात है, राजनीतिक दलों की स्थिति। दबाव समूह का प्रभाव इस बात पर निर्भर करता है किसी राजनीतिक व्यवस्था में किसी प्रकार की दलीय व्यवस्था विद्यमान है और द्विदलीय वाले राज्यों में दबाव समूह का प्रभाव अधिक, बहुदलीय वाले राज्यों पर ये प्रभाव अपेक्षाकृत कम देखा जाता है। बहुदलीय व्यवस्था के अंतर्गत अनेक बार कुछ दलों का आधार इतना सीमित और संकुचित होता है कि स्वयं दबाव समूह के रूप में कार्य करता है।
दबाव समूह का काल, स्वरूप और कार्य संचालन। राज्य व्यवस्था में दबाव समूह की भूमिका पर्याप्त सीमा तक स्वयं दबाव समूह के काल, स्वरूप, कार्य संचालन पर निर्भर करती है। यदि दबाव समूह लंबे समय से चले आ रहे हैं तो उनके पास वित्तीय साधन, क्षमता, संगठन, सुयोग्य नेतृत्व है, जो उनका अधिक प्रभावी होना और विपरीत स्थितियों में उनका कम प्रभावी होना नितांत स्वाभाविक है। अब देखेंगे दबाव समूह के दोष क्या क्या हैं। परंपरागत रूप से दबाव समूह का हे दृष्टि से देखा जाता है और कुछ लेखक दबाव समूह को ऐसी बुराई के रूप में चित्रित करते हैं जो सार्वजनिक अनियमितता और भ्रष्टाचार को बढ़ावा देते हैं और सार्वजनिक हितों की उपेक्षा कारण बनते हैं। पहला है दबाव समूह की जो आलोचना की गई है वो निम्न आधार पर की है। पहला था अप्रजातांत्रिक है। प्रजातांत्रिक व्यवस्था और प्रतिनिधित्व प्रणाली इस बात की मांग करती है कि जो भी व्यक्ति, संस्था, समुदाय राजनीतिक शक्ति का प्रयोग करते हैं वो जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होते हैं। परंतु दबाव समूह राजनीतिक व्यवस्था में परोक्ष भूमिका निभाते हैं और वो प्रभाव और शक्ति का तो प्रयोग करते हैं, लेकिन इस स्थिति के लिए किसी के प्रति उत्तरदायी नहीं होते। दूसरी है संकीर्णता के प्रति। दबाव समूह विशेषतः हितों का प्रतिनिधित्व करते हैं। आलोचकों के अनुसार इन दबाव समूह में अपने सदस्यों के संकीर्ण दृष्टिकोण को जन्म देने, बढ़ने का कार्य करते हैं। तीसरी बात है सार्वजनिक हितों की अपेक्षा। दबाव गुटों के कारण विभिन्न समूहों के बीच हितों का संघर्ष चलता है। कभी कभी उनके वर्गीय हितों से सामान्य हितों को हानि पहुँचाने का खतरा बना रहता है। विविध दबाव समूह का साधन, शक्ति और सदस्य संख्या में बहुत अधिक अंतर होता है। चौथा है भ्रष्टाचरण। आलोचकों के अनुसार दबाव समूह भ्रष्टाचरण केंद्र है और दबाव समूह द्वारा विधायकों को घूस देने, अन्य अनुचित और अनैतिक आचरण के कार्य किए जाते हैं, जिनका सार्वजनिक जीवन पर बहुत अधिक बुरा प्रभाव पड़ता है। दबाव समूह का दबाव शब्द का प्रयोग मस्तिष्क में एक ऐसे शैतान लॉबिस्ट का चित्र अंकित कर देता है जो उचित पथगामी और विधायक को सार्वजनिक हित की धारणा से हटाने के लिए अनुचित दबाव डालने का प्रयास कर रहा है। अंतर्राष्ट्रीयता में बाधक। अनेक बार दबाव समूह अंतर्राष्ट्रीय हितों को हानि पहुँचाने का आधार बन जाता है। पश्चिमी देशों में शस्त्रों के निर्माण, क्रय विक्रय को प्रोत्साहित करने वाले ऐसे दबाव गुट हैं जो अपने लाभ के लिए तनाव की स्थिति और युद्ध के वातावरण को बनाए रखने का प्रयास करते हैं। अब देखेंगे दबाव समूह के क्या कार्य हैं, उनकी क्या उपयोगिता है। निस्संदेह रूप से दबाव समूह को अनैतिक संगठन मानते हुए दृष्टि से भी देखा गया और जनतंत्रीय धारणा में दबाव समूह को महत्वपूर्ण स्थिति प्राप्त नहीं है। फ्रेडरिक लिखते हैं कि क्या कूड़ा ढोने वाले और क्या राजनीति शास्त्र के गंभीर छात्र इन प्रेशर ग्रुप को दबाव समूह को हे दृष्टि देखते हैं। इन्हें ऐसी पार्श्विक शक्ति माना जाता है जो प्रजातंत्र की आधारशिला को नष्ट करने पर तुली हुई है। धीरे धीरे स्थिति में परिवर्तन आया है। राजनीतिक व्यवस्था में दबाव समूह महत्व और मूल्य समझे जाने लगा है और राजनीतिक जीवन के लिए अनिवार्य मान लिया गया है। तो आज सभी पक्षों द्वारा इस विचार को अपनाया गया कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में दबाव समूह न केवल आवश्यक वरन वांछनीय है।
दबाव समूह की जो कार्य विवेचना, उपयोगिता और महत्व निम्न आधार पर पहला, जनतांत्रिक प्रक्रिया की अभिव्यक्ति के एक साधन के रूप में माना जाता है और निसंदेह रूप से दबाव समूह को लोकतंत्र की अभिव्यक्ति का एक साधन माना गया है। लोकतंत्र की सफलता के लिए लोकमत तैयार करना आवश्यक है और विशिष्ट नीतियों का समर्थन विरोध इन दबाव समूह के द्वारा किया जाता है। दूसरी जो बात है, शासन के लिए सूचना एकत्रित करने वाले संगठन के रूप में दबाव समूह को माना गया कि प्रत्येक देश में सरकार शासन के पास आवश्यक सूचना पर्याप्त रूप से होनी।